हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का reasoning life by Deepak sir, one stop solution of reasoning के धमाकेदार यूट्यूब चैनल पर और शॉर्ट ट्रिक की सीरीज में दोस्तों आप सभी लोगों के समक्ष में लेकर हाजिर हूं काउंटिंग ऑफ स्क्वायर, यानी कि वर्ग गिनने के अंदर आज हम लोग सीखेंगे कि सिमेट्रिक फिगर और नॉन सिमेट्रिक फिगर के अंदर हम लोग किस तरीके से स्क्वायर्स को काउंट करते हैं। तो सभी लोग जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके से धमाकेदार वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए फटाफट से सिर्फ और सिर्फ पांच सेकंड के अंदर दोस्तों आप लोग जो है इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। सिमेट्रिक फिगर का मतलब होता है कि रो इक्वल टू कॉलम, ठीक है, रो इक्वल टू कॉलम का मतलब होता है कि पंक्ति और स्तंभों की संख्या क्या है, दोनों बराबर होनी चाहिए। जैसे अगर आप ऊपर से लेके नीचे काउंट करो तो आपको तीन रो दिखेंगी, तीन पंक्तियां दिखेंगी, और स्तंभ आप देखोगे तो दोस्तों सिमिलरली एक दो तीन स्तंभ दिखेंगे। अगर पंक्ति और स्तंभों की संख्या बराबर है और आपको करना क्या है उसके बाद कि किसी भी तरफ के, चाहे वो पंक्ति की तरफ के हों या स्तंभ के तरफ के हों, किसी भी एक साइड के नंबर लेकर उनका स्क्वायर कर देना है। जैसे वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा गाइस नाइन, और इन नंबर्स को आपको ऐड कर देना है। जब आप सभी को ऐड कर देंगे तो यहां पर दिख जाएगा आपको कि 14 जो है आपका आंसर आ चुका है, यानी कि इस फिगर के अंदर 14 स्क्वायर्स हैं। ठीक है, इसी तरीके से नॉन सिमेट्रिक फिगर के अंदर देखिए किस तरीके से काउंट करते हैं। जैसे आपने नंबरिंग सिमेट्रिक में करी वैसे ही आपको नॉन सिमेट्रिक में करनी है। अगर पंक्तियों की बात करूं तो तीन पंक्तियां हैं, और अगर स्तंभों की बात करूं यहां पर तो यहां पर टोटल मिला के पांच स्तंभ हैं। अब आपको क्या करना है, यहां पर तो आप बराबर थे तो इसलिए एक तरफ के अंकों का आप स्क्वायर कर रहे थे। यहां पर आपको करना है कि सबसे, सबसे ऊपर से लेके नीचे जाइए और सबसे बड़ा वाला जो नंबर है उसको टारगेट कीजिए, और लेफ्ट टू राइट में जाइए, जो सबसे बड़ा वाला नंबर है उसको टारगेट कीजिए। ठीक है, यहां पर टारगेट किया ऊपर से नीचे आने पर थ्री को, लेफ्ट टू राइट जाने पर फाइव को। अब आप देखिए करना क्या है, इसके अंदर total number of square count करने के लिए देखिए आपको क्या करना है, आप सबसे बड़े वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। तीन को पांच से मल्टीप्लाई किया, कितना आया पंद्रह। ऐसे ही अब एक कम करते जाइए, तीन से एक कम कितना है दो, पांच से एक कम कितना है चार, दो को चार से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा आठ। फिर दो में से एक कम किया कितना आएगा एक, चार में से एक कम किया कितना आएगा तीन, एक को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे ये कितना आया तीन आ गया। ठीक है, अब आप सबको ऐड कर लीजिए, सबको ऐड कर लीजिए। पंद्रह और आठ कितने हो गए तेईस, तेईस और तीन कितने हो गए छब्बीस। तो यहां पर टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स जो हैं दोस्तों वो हैं छब्बीस।
तो मजा आया कि नहीं आया ये बता दो फटाफट से, सभी लोग बता दें। तो मैं आपको दोस्तों दे रहा हूं होमवर्क के लिए दो क्वेश्चन और इन दोनों क्वेश्चंस के आप लोग आंसर मुझे बताएंगे, ठीक है, कि टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने हैं। इन दोनों क्वेश्चंस में कुल वर्गों की संख्या आपको बतानी है कि इसके अंदर कुल वर्ग कितने हैं गाइस, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इस वाले सिमेट्रिक फिगर और इस वाले नॉन सिमेट्रिक फिगर के अंदर टोटल कितने स्क्वायर्स हैं। तो जिन्होंने भी अभी तक लाइक नहीं किया है लाइक कर दें, शेयर नहीं किया है शेयर कर दें, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Reasoning के नंबर वन यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आप सभी का स्वागत है, ठीक है। Thanks a lot, bye, take care, love you all, have a nice day.